गुरु भगवान के शुक्राने हैं। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। बायोग्राफीज़ मैं अक्सर लेता रहता हूँ, तो आज बायोग्राफी है मिल्खा सिंह की। मिल्खा सिंह का नाम सभी ने सुना होगा। भारत के पार्टीशन में घर, परिवार, मासूमियत, दो समय की रोटी, जीवन की दिशा, सब कुछ खोने से लेकर भारत के सर्वश्रेष्ठ एथलीट बनने की कहानी है मिल्खा सिंह की। इनका एक बात मानना था, जी जान से कोशिश करने वालों को सहयोग अवश्य मिलता है। God helps those who help themselves. जो अपनी सहायता करते हैं भगवान उनकी सहायता करते हैं। मतलब जो अपनी मेहनत करते हैं भगवान उनकी सहायता करते हैं। कुछ, कुछ क्या काफ़ी जगहों पर देखा गया है कि एक व्यक्ति मेहनत में लगता है, लगता है, लगता है, उसको लगता है कोई भगवान की सहायता नहीं मिल रही है। वो समय वो होता है, कहते हैं ना, एक चैलेंजेस का समय होता है, एक बढ़ने का समय होता है, एक मेहनत का समय होता है। अगर भगवान शुरू से ही सहायता करने लगेंगे तो हम मेहनत नहीं करना सीखेंगे, फिर हम मुसीबतों से जूझना नहीं सीखेंगे फिर। तो ये हमको तभी आता है जब हम मुसीबत आने पर देखते हैं इधर उधर और कोई नज़र नहीं आता, तो हम अपने हाथ पैर फेंकते हैं। कोई पानी में डूब रहा हो तो बराबर हाथ पैर फेंकता है, कभी आप देखिएगा। लेकिन जब कोई तैराक आ जाता है तो वो ढीला छोड़ देता है और तैराक कोई पकड़ लेता है। अब तैराक खुद डूबने लगता है, अरे भाई मुझे छोड़ो, मैं तुम्हें पकड़ के किनारे ले जाऊंगा, तुम मुझे पकड़ लोगे तो मैं तैर नहीं पाऊंगा। खैर, ये तो एक उदाहरण समझने के लिए है। भगवान के विषय में ये है कि वो भी ये चाहते हैं कि हम मजबूत बने, इसलिए भगवान थोड़ा देर से सहायता करते हैं। तो लोग कहते हैं कहाँ भगवान सहायता करते हैं, ऐसे। चलिए, तो जी जान से कोशिश करने वालों को सहायता अवश्य मिलती है, कभी टीचर के रूप में, कभी मौके के रूप में, कभी सलाह के रूप में। जी जान से कोशिश करने वालों को सहायता मिलती रहेगी, ये यूनिवर्सल नियम है, भगवान के यहाँ ये नियम है। मिल्खा सिंह अभी 22 साल के हुए थे, दौड़ना शुरू किए अभी 6 हफ्ते ही हुए थे, मिलिट्री में भर्ती हो गए थे। अभी उन्होंने 2-4 मीट्स में ही हिस्सा लिया था, लेकिन नेशनल प्लेयर्स का रुतबा देखने के बाद उन्होंने नेशनल एथलीट बनने का निश्चय अपने मन में कर लिया।
दिन भर ड्यूटी करते, फिर शाम को मेस से भोजन लाकर बिस्तर के नीचे छिपा देते। जब बाकी रेजिमेंट आराम कर रही होती तब रात को मिल्खा सिंह दौड़ लगाते। उस समय 400 मीटर की रेस की टेक्निक और ट्रेनिंग के बारे में मिल्खा सिंह कुछ नहीं जानते थे। फिर भी उनका नियम था कि वो तेज़ गति से राउंड लगाते, फिर आराम करते, उसके बाद फिर पूरी ताकत से दूसरा राउंड लगाते, वापस आकर नहाते और तब रात का खाना खाते। मतलब रोज़ का यही नियम बन गया था कि रात का कुछ समय वो दौड़ में बिताया करते, तब खाना खाते और लोग सो चुके होते थे। कई महीने तक ये इसी तरह छिपकर मेहनत करते रहे। एक रात की बात है, ब्रिगेडियर एसपी वोरा ने उन्हें दौड़ लगाते हुए देख लिया, पूछा, इतनी रात को दौड़ क्यों लगा रहे हो? तो बोले, मैं 400 मीटर दौड़ की तैयारी कर रहा हूँ। दिन में ड्यूटी की वजह से समय नहीं मिल पाता, इसलिए मैं रात में दौड़ता हूँ। अगले दिन ब्रिगेडियर ने कमांडर को ऑर्डर दिया कि वो मिल्खा सिंह को गैर ज़रूरी ड्यूटी से मुक्त कर दें, जो ज़रूरी ज़रूरी काम है वही उनके ऊपर रहे, जिससे मैं दिन में भी प्रैक्टिस अभ्यास कर सकूं। इस तरह मिल्खा सिंह का प्रोफेशनल एथलीट बनने का सफ़र शुरू हुआ, उनकी यात्रा आरंभ हुई। बिना किसी विरोधाभास के जब भी आप पूरी तरह से अपने गोल के लिए डेडिकेटेड होते, जब आप सच में लक्ष्य को पाना चाहते हैं, उसकी कीमत चुकाने को तैयार होते हैं, वही इच्छा एक अच्छे टीचर के रूप में मदद करने के लिए उपस्थित हो जाती है। इस बात का सबूत मिल्खा सिंह के जीवन में कई बार मिलता है। ये इच्छा डेडिकेशन के रूप में प्रकट होती है। डेडिकेशन क्या? लगातार लगे रहना। ये लिखते हैं आगे मिल्खा सिंह, उस समय मेरे लिए ट्रैक एक खुली किताब था। ट्रैक में मुझे अपने जीवन का लक्ष्य और मकसद दिखाई देता था। मैं ट्रैक को मंदिर की तरह मानता था। मैंने ट्रैक को सब कुछ उसी तरह समर्पित कर दिया जैसे एक व्यक्ति मंदिर में भगवान को मानता है। Running had thus become my God, my religion and my beloved. दौड़ना मेरा ईश्वर, मेरा धर्म और मेरा प्रियतम बन गया। वो समय मेरे जीवन में तपस्या का था। लक्ष्य पर दृढ़ रहने के लिए मैंने सब प्रकार के सुख और डिस्ट्रैक्शन से स्वयं को दूर कर लिया। देखिए, जब हम कुछ बनना चाहते हैं तो सुख, आराम, मान बढ़ाई, डिस्ट्रैक्शंस, इन सबको अपने जीवन से हटा देना चाहिए। डिस्ट्रैक्शन कोई भी हो सकते हैं, हर व्यक्ति के लिए डिस्ट्रैक्शंस फ़र्क फ़र्क होते हैं। अब मैं कहूँ मोबाइल ज़्यादा नहीं देखो तो कुछ बच्चे आकर के कहते हैं हम तो मोबाइल ज़्यादा नहीं देखते, टीवी मत देखो, हम तो नहीं देखते टीवी ज़्यादा, कंप्यूटर गेम्स वगैरह मत खेलना, हम तो बिल्कुल नहीं खेलते। तो पता चलता है कि उनके जीवन में दूसरे प्रकार के डिस्ट्रैक्शंस हैं, अलग-अलग तरह के, अजीब-अजीब तरह के डिस्ट्रैक्शंस होते हैं हर एक की लाइफ में। तो अब यहाँ ये कहना कि क्या क्या नहीं बता पाऊँगा मैं, पर हम देखें कि हम लक्ष्य की ओर अगर बढ़ रहे हैं और पूरी तरह नहीं बढ़ पा रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत है, कहीं कोई कमी है, तो इसका मतलब हमारे जीवन में कोई डिस्ट्रैक्शन है, हम समझ नहीं पा रहे वो क्या है, उसको हमको समझना पड़ेगा। इसको कहते हैं रिकॉग्नाइज। जिस स्पीड से हम बढ़ना चाहते हैं उस स्पीड से नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो हम देखें क्या कारण है। जैसे कुछ लोग कहते हैं हम सत्संग में बढ़ना चाहते हैं, लेकिन पूछो कैसे बढ़ना चाहते हो, क्या मतलब है आपका, तो कुछ बता नहीं पाते खास। इसका मतलब उन्होंने अभी अध्ययन ही नहीं किया है कि सत्संग में बढ़ना क्या होता है। कई बार बताने का प्रयास रहता है, बातें भी चलती हैं, ये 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 करने से हम आगे बढ़ते हैं सत्संग में, पर शायद वो उन बातों को या तो समझ नहीं पाते या कैच नहीं करते या भूल जाते हैं। तो डेडिकेशन बहुत आवश्यक है और डेडिकेशन में रुकावट है डिस्ट्रैक्शन, मन का फोकस ना हो पाना। आज ही कोई स्लाइड तैयार हो रही थी तो उसमें लिखा था कि एक बार बिल गेट्स और वॉरेन बफेट दोनों एक ही पार्टी में थे। एक ही माँ ने पूछा उन दोनों को बुलाकर, एक बात बताओ, सक्सेस के लिए आप एक शब्द में बोलो, क्या होना चाहिए कि एक व्यक्ति सक्सेस प्राप्त कर सके। अलग-अलग कागज़ दे दिए उनको, अलग-अलग पेंसिल, आप लिखो। दोनों ने बिना बात किए उसी समय मुंह इधर करा और एक-एक शब्द लिख करके माँ को दे दिया और माँ ने देखा दोनों के शब्द सेम थे, फोकस। फोकस। हमारे माइंड को हमारे लक्ष्य की तरफ फोकस्ड हो जाना, स्थिर हो जाना, जम जाना, उस लक्ष्य को पकड़ लेना, उस लक्ष्य से ध्यान इधर उधर न होना। जैसे मैरी कॉम के कोच ने कहा कि ये रिंग, ये स्क्वायर रिंग, ये स्क्वायर रिंग जिसमें बॉक्सिंग करते हैं, यही तुम्हारी ज़िंदगी है, बस इसके बाहर तुम नहीं जाना।
अच्छा, उसको कोच बोलता है मैरी कॉम को, पृथ्वी स्क्वायर होती है, तुम्हें पता है। <laughs> जैसे ये, ये रिंग है स्क्वायर, ऐसी तुम्हारे लिए पृथ्वी स्क्वायर है, मतलब यही रिंग तुम्हारे लिए सब कुछ है, इसके बाहर नहीं जाना। बाहर नहीं जाना से तात्पर्य समझ पा रहे हैं? ऐसा नहीं कि बाहर नहीं जाएंगे, मन का बाहर नहीं जाना, माइंड वहीं फोकस्ड रहे। वहाँ से चले तो आए, लेकिन रास्ते में भी बॉक्सिंग चल रही है, मतलब किसी के साथ नहीं, माइंड में। जिन लोगों ने स्विमिंग की है और जो जीते हैं, वर्ल्ड कप जीता एक स्विमर ने, एक ओलंपिक्स में 8 गोल्ड मेडल जीते, हर तरह की स्विमिंग के। तो जब 8वां जीता तो लोगों ने कहा, रिपोर्टर्स ने, इट्स योर लकी डे। तो बोलते लक कुछ नहीं होता, ये मेरी मेहनत का फल है। मैंने स्विमिंग पूल को अपना जी जान दे दिया, मैं इससे अलावा कुछ नहीं सोचता था। मैं हर समय स्ट्रोक्स, किस तरह तैरना है, किस तरह, हर समय मेरा दिमाग वहीं लगा रहता था स्विमिंग में। तो मिल्खा सिंह कह रहे हैं, लक्ष्य पर दृढ़ रहने के लिए मैंने सब प्रकार के सुख और डिस्ट्रैक्शन से स्वयं को दूर कर लिया। ज़रूरी मिलिट्री ड्यूटी देने के बाद मिल्खा सिंह हर दिन 10 घंटे यानी सुबह शाम 5-5 घंटे अभ्यास करते। 5 घंटे तक कोई लगातार दौड़ नहीं सकता है। मैं बीच-बीच में व्यावहारिक बातें इसलिए बता देता हूँ, क्या है ना, सोचना बड़ा आसान होता है, उसको करना मुश्किल हो जाता है। फिर नहीं नहीं ऐसा 5 घंटे तक कोई दौड़ता रहेगा, हो ही नहीं सकता। आप दौड़ के देखो, 10 मिनट दौड़ो, आप 20 मिनट दौड़ो, आधा घंटा दौड़ो, चलो दौड़ते जाना, रुकना नहीं, नहीं हो सकता। मैराथन जो रेस होती है, दूर तक की रेस, उसमें लगातार दौड़ना होता है, तो उन लोगों की टेक्निक होती है दौड़ने की, ऐसे कोई नहीं दौड़ सकता लगातार। 400 मीटर की दौड़, 100 मीटर की दौड़ की अलग-अलग टेक्निक्स होती हैं। स्टार्टिंग उनकी कैसे हो, उसके बाद दौड़ना कैसे हो, बीच में रफ्तार कैसी हो, और लास्ट में रफ्तार कैसी हो, शुरू में कैसी हो, ये सब साइंस है, स्पोर्ट्स साइंस है, जिसके हिसाब से सब लोग सीखते हैं। दौड़ने में क्या सीखना है, अगर मोटा-मोटा बोलें चलो दौड़ना है, उसमें क्या सीखना है, लेकिन एथलीट वही कहे जाते हैं जो सीखे हुए होते हैं। तो आवश्यक ड्यूटी के आगे पीछे वो 5-5 घंटा अभ्यास करते। इसके लिए क्या होगा आप समझ सकते हैं, भागे थक गए तो रुक गए, भागे थक गए तो रुक गए, थोड़ा सा 2 मिनट का रेस्ट, थोड़ी देर का रेस्ट, और फिर भागे, फिर भागे, फिर थोड़ा सा रेस्ट, फिर भागे। अर्थात लक्ष्य भागना है, रेस्ट लक्ष्य नहीं है, आराम करना लक्ष्य नहीं है, भागना लक्ष्य है। रेस्ट बीच में एक पड़ाव है एक तरह से, जरा सा एक थोड़ा सा एक रेस्ट लेना पड़ता है बॉडी को। हाँफते हैं, सांस लेते हैं, सांस नॉर्मल होते ही फिर भागते हैं।
तो भागना लक्ष्य है, इसलिए कह रहे हैं पाँच पाँच घंटे अभ्यास करते। अब वो बीच की जो बात है वो नहीं बताएँगे ना, तो खाली भागना बता देंगे ऐसे। तो आपको इसलिए बीच में क्लियर कर दिया कि कोई भी लक्ष्य होता है, जब हम थक जाते हैं किसी काम को बहुत करते करते, तो थोड़ा आराम करना। किताबों में अगला जो मेरा चैप्टर है जो लेना है मुझे, कि जब आप हार्ड वर्क करते हैं तो उसके बाद बीच में कहीं थक भी जाते हैं या कहीं फेल हो जाते हैं, फेलियर आ जाता है, तो आप दो दिन का रेस्ट ले लीजिए, कहीं निकल जाइए बाहर नेचर में। टेक्निक्स हैं ये सब। बहुत शॉर्ट कोई ब्रेक लेना है, पानी पी लीजिए, दो मिनट को निकलिए, पानी पी लीजिए, टहल लीजिए, फिर बैठ जाइए, है ना। सब हर चीज़ की एक अलग टेक्निक होती है। एक हफ्ते के सातों दिन, सर्दी गर्मी बरसात, साल के तीन सौ पैंसठ दिन अभ्यास करते, कोई छुट्टी नहीं। इस डिसिप्लिन यानी अनुशासन ने मुझे एथलीट बना दिया। It was discipline that moulded me into an athlete. Dedication के साथ मिल्खा सिंह के अंदर एक और क्वालिटी थी, इंटेंसिटी की पराकाष्ठा, तीव्रता, गहनता, मेहनत की पराकाष्ठा। मैं हर दिन प्रैक्टिस में इतनी ताकत झोंकता, अभी देखिए ध्यान देने वाले वाली बात है, थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिएगा। मिल्खा सिंह कह रहे हैं, मैं हर दिन प्रैक्टिस में इतनी मेहनत झोंकता कि शरीर की ऊर्जा समाप्त हो जाती और सेशन समाप्त होते होते चेहरा सफ़ेद पड़ जाता। कभी-कभी मैं इतनी स्पीड बढ़ा लेता कि राउंड समाप्त होते होते मैं खून की उल्टी करता या बेहोश हो जाता, और कोई हो तो छोड़ दे। मेरे सिर पर एक जुनून था। जुनून कहते हैं जबरदस्त शौक, लगन। मुझे याद है मई जून की 45 डिग्री की तपती गर्मी में हम दिल्ली के नेशनल स्टेडियम में दौड़ा करते। कभी-कभी पूरा शरीर जलने लगता। जब मेरी हालत बहुत ख़राब होने लग जाती तब ऐसा लगता कि मैं मरने वाला हूँ। मैं गिर पड़ता, वहीं धूल में लेटकर कहता, वाहिगुरु इस बार मैनू बचा लो, मैं इस तरह फिर कदी न करांगा। थोड़ी देर में जैसे ही शरीर ठंडा हो जाता वैसे ही मेरी आंखों के सामने लोगों से भरा स्टेडियम, गोल्ड मेडल और देश का झंडा दिखने लगता और मैं दोबारा अभ्यास में जुट जाता। मैं नहीं कहता कि आप सभी ऐसा करो, सब लोग ऐसा करो, लेकिन ये जीवन में इस तरह की घटना सुनने से हमको मोटिवेशन मिलता है। कुछ भी करें, दौड़ना कोई नहीं, दौड़ ये तो हर एक के लिए अलग अलग है, हर एक का अलग गोल है, किसी का कोई गोल है, किसी का कोई, किसी का कोई, किसी कोई। जैसा हमारा लक्ष्य है, हमारा भगवान की तरफ चलने का लक्ष्य है, तो हम भगवान को एक पल के लिए भी ना भूलें। हे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं, मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं। लक्ष्य की बात चल रही है तो चलिए बीच में हम एक एक्टिविटी कर लेते हैं। इसको 17 सेकेंड्स एक्टिविटी कहते हैं, क्योंकि एक साइकिल की वेवलेंथ 17 सेकेंड्स होती है, लॉन्गेस्ट जो वेवलेंथ होती है 17 सेकेंड्स की होती है। इसके अलावा और भी हैं, तरह तरह की वेवलेंथ्स हैं, पर एक जो नॉर्मल मानी गई है लंबी वेवलेंथ वो 17 सेकेंड्स की होती है। तो अगर हम 17 सेकेंड तक अप, अपने मन को एक बात पर स्थिर कर लें तो हमारा माइंड फोकस हो जाता है, ऐसे बोला गया है। ये रिसर्च हुई है, इस तरह की बात है। तो हम 17 सेकंड तक एक बात पर अपने माइंड को फोकस करेंगे। आपको जो भी माइंड में सोचना हो, मैं एक बात बोल रहा हूँ, हे भगवान मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं, ये कहकर मैं रुक जा रहा हूँ 17 सेकंड के लिए। ठीक है, आपको जो बोलना है आप बोल सकते हैं। मेरे को बिजनेस में नंबर वन बनना है, मेरे को अपने शहर का नंबर वन बनना है, मैं ये करना चाहता हूँ, मैं वो करना चाहता हूँ, और उस बात को कहकर 17 सेकंड के लिए चुप हो जाइए। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। अगर हमारा मन स्थिर रहा, हमारा मन चला नहीं, तो ये बात हमारे अंदर चली गई। दिन में अगर कई बार हम इस तरह से 17 सेकंड के लिए चुप हो जाएं, तो ये रिसर्च कहती है कि ये बात, जो भी बात आप सोच रहे हैं, जो भी बात, जो भी बात आप सोच रहे हैं, वो आपके दिमाग में स्थिर हो जाएगी, आपका माइंड फोकस हो जाएगा। तो इंटेंसिटी की पराकाष्ठा, मनुष्य अपने जान की बाजी लगाकर ट्रेनिंग करे, उसमें इतना जुनून हो कि वह अपने शरीर को बेहोश तक कर ले। जहाँ इतना डेडिकेशन होता है वहाँ सहायता और गाइडेंस मिलने लगती है। अभी अपनी बात बताते हैं, इनको एक एथलीट के गुरु मिले, गुरुदेव सिंह। उन्होंने मुझे कॉन्फिडेंस के साथ दौड़ना सिखाया। उस्ताद डंडा लेकर हमारे पीछे दौड़ते, उन्होंने मार मार कर हमारा स्टेमिना बढ़ाया, हमें सही तरीके से एथलीट बनाया। फिर 1955, 1955 ओलंपिक्स में मिल्खा सिंह ने सहायता मांगी वर्ल्ड चैंपियन से कि आप कुछ मुझे गाइड करो। तो वर्ल्ड चैंपियन ने अपनी ट्रेनिंग का रूटीन लिख कर दे दिया मिल्खा सिंह को कि देखो मेरा ये रूटीन है जिससे मैं टॉप पर पहुंचा हूं, देखो इसको पढ़ो और कोशिश करो करने की।
उस रूटीन से मिल्खा सिंह ने ट्रेनिंग की बारीकियाँ सीखी। आगे के करियर में एक डॉक्टर हावर्ड नाम से एक कोच मिले इनको। उन्होंने स्टार्ट लेने के टेक्निकल डिटेल्स बताए। इंटरनेशनल रेस में माइंड गेम कैसे खेलते हैं, एक माइंड में आप गेम खेलते हैं, जो भी आपका लक्ष्य है माइंड में उसी के बारे में सोचते रहो और उसी को खेलते रहो। एक बार आपको बताया था ना, एक चेस का खिलाड़ी 400 दिन तक एक जेल में बंद कर दिया गया। जब वो जेल से बाहर आया तो वर्ल्ड चैंपियन के साथ उसका मैच हुआ और उसने उसको हरा दिया। बोले तुमने जेल में 400 दिन बिताए और तुम आते ही तुमने इसको हरा दिया। बोले 400 दिन तक मैं चेस खेलता रहा जेल में। बोले चेस खेलने कौन मिला तुम्हें? बोला नहीं, मैं अपने ही दिमाग में खेलता रहा। मैंने सामने एक ओपोनेंट बिठा लिया, वो चाल चलता था और मैं चाल चलता था। मैं उसकी तरफ से कठिन चाल चलता था और फिर सोचता रहता था कि अब मुझे क्या करना है। 400 दिन तक मैंने यही अभ्यास किया है। अब आप सोचेंगे 400 दिन में इतना कर लिया, वो तो पहले से था चैंपियन। चैंपियन टाइप का मतलब जो ऊपर के खिलाड़ी होते खेलते हैं उन्हीं में से एक था। तो एक्सपेरिमेंट किया गया था एक, 400 दिन तक उसको बंद कर दिया और देखे क्या होता है, और वो माइंड में खेलता रहा। जितने ये टॉपर्स होते हैं ये माइंड को कहीं भटकने नहीं देते, ये माइंड से उसी काम को लगातार करते रहते हैं। जैसे मान लीजिए हम सत्संग में आए, अब लोग कहते हैं बढ़ना चाहते हैं, तो बढ़ना चाहने का फिर ये हुआ कि आप थोड़ा सा पढ़ो और पढ़कर उसको माइंड में रिपीट करते रहो, उस बात को सोचते रहो। जैसे गुरुजी ने कहा तुम आत्मा हो, तो हमारा एक उद्देश्य बन जाए मैं आत्मा कैसे हूँ, ये सोचते रहें, सोचते रहें, सोचते रहें, पढ़ते रहें। कोई अगर मिल जाए महात्मा तो पूछें भाई ये मैं आत्मा हूँ कैसे होता है, तो वो कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ। सौ महात्माओं से आप पूछोगे तो सौ का वर्डिक्ट थोड़ा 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 उनका कहना जो होगा थोड़ा थोड़ा फ़र्क होगा, फ़र्क तरह से बोलेंगे वो, फ़र्क तरह की बात बताएंगे, कोई तो बिल्कुल घुमा जाएंगे बात को। तो सौ में से मुश्किल से बीस ऐसे निकलेंगे जो टू द पॉइंट बात बताएंगे आपको, और टू द पॉइंट बात बताने के बाद भी वो हमारे कितने समझ में आती है। फिर हम विचार करेंगे, विचार करते रहेंगे। ये ना, ये भी जो है, ये सत्संग जो है, ये भी एक कहेंगे एक फील्ड है, एक मार्ग है, एक सब्जेक्ट है। जिस तरह और सब्जेक्ट होते हैं और गोल्स होते हैं, ऐसी ये भी एक गोल है जहां हमें कहीं से कहीं तक पहुंचने का हमारा अपना लक्ष्य खुद तय होता है। मुझे कितनी ऊंचाइयों तक जाना है इस फील्ड में।
इस फील्ड में ज़्यादा ऊंचाइयों तक जाना, जो मेरा अनुभव है, बहुत लाइमलाइट में आना, लोगों में आना, लोगों में फेमस होना, वो नहीं ठीक है, नहीं ठीक है, वो ठीक नहीं है। इसमें थोड़ा लाइमलाइट में आ सकते हैं बहुतों के उद्धार के लिए, बाकी अपना अभ्यास मेन है। बच्चा जब पढ़ाई करता है तो पढ़ाई में मेहनत करता है, उसका लक्ष्य वो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है जिसको उसको देना है, चाहे वो पीएमटी हो, चाहे वो इंजीनियरिंग का हो, जिसका भी हो, उसका लक्ष्य वो रहता है, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है, मुझे ये बनना है, मुझे वो बनना है, उसका इस तरह का लक्ष्य रहता है। लक्ष्य को लेकर के फिर जब वो पढ़ाई करता है, अपनी मतलब चलता है, उसका माइंड फोकस्ड रहता है। और ढीला ढाला लक्ष्य है, हाँ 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 हाँ, तो फिर ठीक है, जैसा भी। तो उस फील्ड के मेंटर अगर मिल जाएं तो बहुत बढ़िया रहता है। अब यहाँ आपको जैसे बताया, डॉक्टर हवार्ड जो कोच मिले, उन्होंने कहा, टेक्निकल डिटेल्स बताए उन्होंने, और इंटरनेशनल रेस में माइंड गेम कैसे खेलते हैं, स्ट्रेटजी कैसे बनाते हैं, सब सिखाया, किस तरह से आगे निकलना होता है, किस तरह से क्या, सब चीज़। जब जब मुझे गाइडेंस की आवश्यकता थी, तब तब मुझे प्रकृति ने, नेचर ने आगे बढ़ाया। फिर आता है डिटर्मिनेशन इन एडवर्सिटी। अब हालात उल्टे पुल्टे हुआ करते हैं। इन्होंने लिखा, एक बार एक रीजनल कंपटीशन में मैं और एक नेशनल चैंपियन पहली पोजीशन पर टाई हो गए, मतलब दोनों एक साथ लाइन पर पहुंच गए। अब दोनों का हो गया कि भाई ये दोनों आगे आ गए, दोनों जीते। इसके बाद ऑफिसर्स और कोच मुझे नाम से जानने लगे, मिल्खा सिंह कह रहे हैं। लेकिन सीनियर्स, जो सीनियर वहाँ पे थे, उनको ये बात हजम नहीं हुई, उनको उनको चिड़न हो गई। वो रात दिन मुझे टॉन्ट करने लगे। उनकी बातों को मैंने कभी अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया, मैं सुनता और छोड़ देता। कुछ समय बाद 1955 ओलंपिक्स का सिलेक्शन था, दौड़ थी, इंडियन टीम सेलेक्ट होनी थी। एक रात पहले सीनियर्स ने मेरे कमरे में घुस आए, मेरे चेहरे को कंबल से ढक दिया और मेरे पैरों में डंडे मारे। मैं चीखता रहा, चीख मेरी सुनकर जब तक दोस्त आते वो अपना काम कर चुके थे, अर्थात बहुत मारकर जा चुके थे। सुबह डॉक्टर कोच ने दौड़ने से मना कर दिया, लेकिन मैं जिद्दी था, मुझे कुछ भी बनकर दिखाना था। जब मैं स्टार्टिंग लाइन पर पहुंचा तब कुछ लोग मुझे घूर रहे थे। मैं समझ गया ये कौन लोग हैं, उनके आश्चर्य का कारण मैं समझा, पर मैंने किसी पर ध्यान नहीं दिया। ये मेरे जीवन की अब तक की सबसे बड़ी रेस थी, सबसे महत्वपूर्ण रेस थी। जैसे ही फोकस करने के लिए मैंने आंख बंद की कि अब दौड़ने का समय आ रहा है, जीवन भर की कठिनाइयाँ मेरे आंखों के सामने नाचने लगीं।
वो सारे सीन, पार्टीशन के सीन्स, इनके घर वालों का सबका मर्डर कर दिया जाना, बहुत सारी आफतें, सबसे बिछड़ कर अकेले भारत आए, भागते रहे, ढूंढते रहे घर वालों को, सारी बातें घूम इनके दिमाग में घूमने लगी। फिर किस तरह यातनाएं मिली, किस तरह परेशानियां हुई, किस तरह फेलियर्स आए दौड़ने में, किस तरह वो केवल दूध के एक गिलास के लिए भागा करते थे, सारी बातें जो जो उन्होंने स्ट्रगल जीवन में फेस किया था वो इनके आगे घूम गया और मेरा मन पूरी तरह शांत हो गया। उसके बाद जब इतनी परेशानियां आप देख लेते हो तो आपके लिए फिर कोई परेशानी बाकी नहीं रहती। उस पल जब मैं पूरी तरह शांत था तब मैंने स्वयं से कसम खाई, किसी भी परेशानी, दुश्मन या कमजोरी को मैं रास्ते में नहीं आने दूंगा। मैं एक सफल एथलीट बनूंगा। उस समय मुझे ऐसा लगा जैसे कोई भार उतर गया हो, मन और पूरा शरीर हल्का हो गया। मैंने अपना पूरा ध्यान, पूरी ऊर्जा दौड़ने पर फोकस की। सीटी बजी दौड़ने की और मैं आंधी की तरह दौड़ा। और जीत गया। हमारे जीवन में जब कोई परेशानी आती है, धोखा मिलता है, हम निराश हो जाते हैं। परंतु मिल्खा सिंह के जीवन में जब जब विपरीत परिस्थितियां आईं तो उन्होंने और बेहतर होने का दृढ़ निश्चय किया, हार नहीं मानी। 95% वो लोग होते हैं जीवन में कठिनाइयां आने पर रह जाते हैं, हार मान लेते हैं, लक्ष्य को छोड़ देते हैं, ढीले पड़ जाते हैं। अब दृढ़ निश्चय वाला माइंडसेट हमको प्राप्त करना है। जब ये पहले ओलंपिक्स में पहुंचे थे मिल्खा सिंह, वे बहुत नर्वस थे, घबराहट में पहले राउंड में ही बाहर हो गए। गांव खेड़े का अनुभवहीन धावक ये थे। मैंने कभी नहीं कल्पना की थी कि इंटरनेशनल कंपटीशन का स्तर इतना ऊंचा होगा। यहाँ लोग स्पोर्ट्स साइंस में दसियों साल आगे थे हमसे। मुझे विश्व स्तर का कंपटीशन असंभव लग रहा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मैं इस स्तर तक कैसे पहुंचूंगा। मैंने जितना हार के बारे में सोचा उतना ही फिर मैं दृढ़ होता गया कि नहीं, मुझे जीतना है, मुझे एथलीट बनना है, मुझे दुनिया का सबसे तेज़ एथलीट बनना है। प्रतिकूलता में लोग घबरा जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं, लेकिन मेरा विश्वास और दृढ़ होता गया। ये कैसे संभव है? इसका एक ही जवाब समझ में आता है, ग्रोथ माइंडसेट। मुझे बढ़ना है, करना है तो करना है। डाउटलेस मेंटल स्टेट, कोई शक शुबा, कोई शंका मन में ना होना। बातें आती हैं मन में, सबके आती हैं, सबके आती हैं बातें मन में, हारने की भी आती हैं, नुकसान होने की भी आती हैं, नेगेटिव बातें भी आती हैं, सबके मन में आती हैं, लेकिन जिनका लक्ष्य पक्का कर लिया है जिन्होंने, वो इन बातों को महत्व नहीं देते, इग्नोर कर देते हैं। जब भी हम लोग कभी ध्यान करने बैठते थे तो हमारे गुरुजी एक ही बात कहते थे, मन में विचार आ सकते हैं तो मिलना नहीं, इग्नोर कर देना। और हम देखते थे मन में बहुत विचार आते हैं, आते मतलब आते मतलब आते आते जाते आते जाते रुकते, थोड़ी देर शांत होता है, फिर कोई विचार आ जाएगा, फिर शांत होगा, फिर कोई विचार आ जाएगा, फिर शांत होगा, तो एक क्रम चलता है एक प्रकार का। तो उस समय वो कहते थे तुम बस विचार से मिलना नहीं, ये ध्यान रखना। उसके लिए क्या ज़रूरी है? अवेयरनेस, सुजागी, पूरी सुजागी, पूरा होश, पूरे होश में बैठो, पूरा जागरूकता में बैठो, पूरे अवेयरनेस में बैठो। और मन में कोई विचार उठे, निप इन the bud, मिलो नहीं, उसको उसी समय हटा दो, नहीं नहीं मेरे को नहीं मिलना है। आप पूरे होश में बैठो। सेम चीज़ कहीं भी दुनिया में कुछ भी करना है, पूरी अवेयरनेस चाहिए। मन से मिले तो स्लो डाउन हो जाता है आदमी, धीरे पड़ जाता है, और लक्ष्य को याद रखता है, लक्ष्य की तरफ चलता रहता है तो चलता रहता है। तो क्या चाहिए? Growth mindset, doubtless mental state. हार और जीत के बारे में नहीं सोचना है, बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों को इम्प्रूव करना है। इम्प्रूवमेंट लगातार और छोटी-छोटी चीज़ों का बहुत महत्व रखता है। हम छोटी-छोटी बातों को इग्नोर कर देते हैं, नहीं नहीं इससे क्या होगा, ये क्या, ये क्या, पर छोटी-छोटी बात बहुत महत्व रखती हैं। अगर हमें एक बड़ा गोल हासिल करना है, एक ईंट क्या करेगी पूरी बिल्डिंग में, एक ईंट मत लगाओ, एक एक ईंट से ही बिल्डिंग बनती है, और एक ईंट नहीं लगाओगे वहीं दीवार कमज़ोर हो जाएगी। तो छोटी-छोटी चीज़ों को इम्प्रूव करना है। मैं जो पाना चाहता हूँ उसकी जो भी कीमत है मैं उसको चुकाने के लिए तैयार हूँ। ये एटीट्यूड होता है।
सक्सेस के लिए जो भी कीमत चुकानी है वो मैं चुकाने के लिए तैयार हूँ। ये इन लोगों का, सक्सेसफुल लोगों का एटीट्यूड होता है। कुछ लोग सोचते हैं मैं इतनी मेहनत क्यों करूं, कंफर्ट जोन में रहने वाले वो ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाते। सक्सेस चाहते हैं, सक्सेस की बात करते हैं, मोटिवेशनल वीडियो सुनते हैं, पर उतनी मेहनत नहीं करते, कहीं बीच में रह जाते हैं। कहते हैं अरे ये तो भाई हो, कोई किसी और को दोष दे देते हैं, उसी की वजह से, उसकी वजह से, ऐसे वैसे, ये वो बहाना बना करके इधर उधर हो जाते हैं। लेकिन जिनको करना होता है करना होता है। जिस बताया ना कि एक जने ने दो लोगों से, दो सक्सेसफुल लोगों से जब पूछा सक्सेस का क्या एक शब्द में बताइए, तो उन्होंने कहा फोकस। लक्ष्य का निर्धारित होना और माइंड का फोकस हो जाना, लक्ष्य का पता होना, माइंड का फोकस हो जाना, केंद्रित, एक केंद्र पर ध्यान लग गया। अगर हम कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं तो फिर मेहनत और सेक्रीफाइस से डर नहीं लगता। मैं क्यों करूं, ये क्या वो, ये सब बातें मन में नहीं आती, फिर तो वो करता ही चला जाता है। सेक्रीफाइस जो भी करना पड़े, चाहे वो नींद का सेक्रीफाइस है, चाहे वो खाने पीने का सेक्रीफाइस है। एक, <laughs> एक जने को एक, अभी पीछे कुछ दिन पहले की बात है, एक काम दिया कि आप इस काम को, उन्हीं के फ़ायदे का था और इधर से पेमेंट भी करने की बात थी कि हम कर देंगे, आप वो चीज़ ले लो, आपके काम की है और आप अपने काम को आगे बढ़ाओ। वो क्या कहते हैं, अभी तो मेरा ना खाने का समय है, पहले मैं खाना वाना खा लूँ फिर शाम को जाऊँगा। हमने अपना मन हटा लिया, ठीक है आपको जब करना है करो, और वो अभी तक नहीं कर पाए हैं, पंद्रह बीस दिन निकल गए हैं, वो अभी तक उस काम को नहीं कर पाए। खाने का समय देख लो या करने का समय देख लो, करने का समय था उसी समय वो जाते, पेमेंट हम कर रहे थे, हम पेमेंट करते, वो सामान उठाते और लेकर आगे बढ़ जाते, और अब तक आगे बढ़ चुके होते काफ़ी। वो पंद्रह दिन उन्होंने निकाल दिए, पता नहीं काम होगा नहीं होगा। तो ढीले ढाले लोग ऐसे होते हैं। हेल्प भी मिल रही है, सहायता मिल रही है। मिल्खा सिंह ने कहा ना, जब आप दृढ़ निश्चयी हो जाते हो तो आपको सहायता मिलती है, सहायता बहुतों को मिलती है, लोग लाभ नहीं ले पाते, ढीले पड़ जाते हैं। जब मैं कोई वीडियो डालता हूँ निष्काम ग्रुप पर, कोई दर्द भरी वीडियो कि कितने लोग हैं जो होमलेस हैं, जिनके घर नहीं हैं, जो फुटपाथ पे रह रहे हैं या कहीं किसी खेत में पड़े हैं या किसी पार्क में पड़े हुए हैं जहाँ छत नहीं है, खाने को नहीं है, बिस्तर नहीं है, वो कैसे जी रहे होंगे। हम तो घरों में रह रहे हैं बड़े आराम से। तो लोग उसको देखते हैं, वो इमोजी बनाते हैं और जिसमें आंसू गिर रहा है और बस ख़त्म कहानी, करते कुछ नहीं है।
आप करो, आप गुरुजी हो, आप करो। अब मैं कहता हूँ मैं भी गुरुजी नहीं हूँ, कब कौन करे। खैर इधर तो यही है कि करना है तो करना है, इधर मतलब मेरा यही है कि करना है तो करना है। तो हम तो अपना काम, अपनी सेवा कर रहे हैं। एक उदाहरण बताया आपको कि किसी चीज़ को देख करके द्रवित तो बहुत सारे लोग हो जाते हैं, बहुत भावुक हो जाएंगे, आंसू भी आएंगे, हमको भी करना है, मुझे भी करना है, तू कर के तू कर के तू कर, ये करते रहते हैं। खुद नहीं करेंगे, खुद एक्चुअली वो कर नहीं पाते, क्या करना चाहते भी नहीं है, कौन चक्कर में पड़े। ऐसे जो है मानसिक स्थिति होती है। खैर सक्सेस प्राप्त करने वाले लोग या सक्सेस चाहने वाले लोग वो अलग ही मेंटल स्टेट के होते हैं, ग्रोथ माइंडसेट होता है उनका, करना है तो करना है। गुरु भगवान के शुक्राने हैं।